आज के इस video में हम आप सभी को बताने वाले हैं mobile ka keyboard kaise change kare. दोस्तों अगर आपके फ़ोन में भी आपका mobile ka keyboard change करना है, दोस्तों अपने mobile ka keyboard change करना चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं और आप सभी को बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बिना कुछ देरी के हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। उससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह की अच्छे अच्छे टॉपिक आपके पास लाता रहूँगा। Mobile ka keyboard change करना काफ़ी आसान है। आपको क्या करना है, बस यहाँ पे वीडियो को एंड तक बिल्कुल ध्यान से देखना है और यहाँ पे आपको अपना mobile ka keyboard change करने के लिए आपको पहले क्या करना होगा, यहाँ पे अपने mobile के सेटिंग में आ जाना है। उससे पहले मैं आपको इससे पहले दिखा देता हूँ ये मेरा फ़ोन का keyboard जो है वो कैसा है। दोस्तों यहाँ पर मैं कोई सा भी एक नोट खोल लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो नीचे के साइड में आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का keyboard आ जाएगा। अब दोस्तों इसको change करने के लिए क्या करना होगा, दोस्तों इसको मैं ऐसे ही रहने देता हूँ और यहाँ से बैक आ जाता हूँ और अपने mobile के सेटिंग को ओपन कर लेना है। और mobile के सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, थोड़ा सा नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको जो है एक एडिशनल सेटिंग का बटन है, सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको एक लैंग्वेज एंड इनपुट का बटन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन नहीं दे रहा है तो आपको क्या करना है, सिंपली आपको बैक आ जाना है और बैक आने के बाद ऊपर के साइड में आपको सर्च बार का ऑप्शन आएगा आपके सेटिंग में, सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको keyboard सर्च कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आप keyboard को जो है वो सर्च करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर जो है आपके mobile में जो भी keyboard का सेटिंग रहेगा वो यहाँ पे आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है लैंग्वेज एंड इनपुट का, सिंपली यहाँ पे आपको आ जाना है, सेम सेटिंग करना है। अब उसके बाद दोस्तों पहला सेटिंग क्या करना है, दोस्तों यहाँ पर जो है आपको मैनेज keyboard का बटन है, सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपका जो भी mobile में keyboard है वो सारा का सारा यहाँ पे आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, जितने भी सेटिंग ऑफ होगा सिंपली आपको इसको ऑन करके ओके कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपके mobile में जितना भी keyboard है वो सारा का सारा ऑन हो चुका है। अब दोस्तों बैक आ जाना है और दोस्तों keyboard को change करने के लिए पहले आपको क्या करना होगा, दोस्तों यहाँ पर जो है सिंपली करेंट keyboard के बटन पर क्लिक करना है और दोस्तों आपके mobile में जितना भी keyboard रहेगा वो यहाँ पे आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपने mobile के अंदर चार keyboard है दोस्तों, तो सिंपली मैं कोई सा भी एक सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे मैं एग्जाम्पल के लिए इमोजी keyboard को बटन पर क्लिक करूँगा। अब दोस्तों यहाँ पर जो है इमोजी keyboard आया है कि नहीं, इसको देखने के लिए आपको क्या करना होगा, सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है और फिर से मैं नोट पे आ जाता हूँ और दोस्तों यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो नीचे के साइड में इमोजी आ चुका है। अब दोस्तों यहाँ से देख सकते हो मेरा फोटो भी change हो चुका है। अब इसको बैक आ जाना है, फिर से वहीं आ जाता हूँ और एक बार आपको change करके फिर से दिखा देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर मैं गूगल वॉइस टैपिंग या फिर कोई सा भी इसमें से ले लेता हूँ। सिंपली मैं थर्ड नंबर वाला ले लिया और आपको यहाँ से बैक आ जाना है और फिर से मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। देख सकते हो यहाँ से जो है ये कुछ इस तरीके से change हो चुका है। तो आप जो है कुछ इस तरीके से आप अपने mobile ka keyboard जो है वो change कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।